आज हम पढ़ेंगे important organisation for competitive exams. सबसे पहले हम देखते हैं इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ये कहाँ पे है, तो ये है वियना, ऑस्ट्रेलिया। इसको हम याद रख सकते हैं कि जो एटॉमिक एनर्जी है यानी एटॉमिक बम होते हैं तो उसका निरीक्षण किसी वीराने स्थान पर किया जा सकता किया जाता है, तो इसको हम याद रखेंगे वीरा वीराना से वियना, ऑस्ट्रेलिया। उसके बाद United Nations Education Scientific and Culture Organization UNESCO, ये कहाँ है? पेरिस, फ्रांस। यानी जितनी भी कंट्रीज़ हैं यूनाइटेड नेशंस की वो साइंटिफिकली डेवलप्ड होना चाहती हैं, तो वो क्या करती हैं, एक दूसरे की रीस करती हैं। उसके बाद Organisation for Economic Cooperation and Development OECD, ये कहाँ है? पेरिस, फ्रांस। तो हर कोई इकोनॉमिकली डेवलप्ड होना चाहता है तो इसके लिए वो एक दूसरे की रीस करता है देखा देखी, तो कहाँ है ये? पेरिस, फ्रांस। उसके बाद Organisation of Petroleum Exporting Countries OPEC, तो पेट्रोलियम भी किसी वीराने स्थान से निकाला जाएगा, तो कहाँ पे है ये? वियना, ऑस्ट्रेलिया। उसके बाद Asia Pacific Economic Cooperation APEC, ये कहाँ है? क्वींस टाउन, सिंगापुर। इसको हम याद रख सकते हैं कि पैसिफिक के पास कोई बैल आ गया है सिंगों वाला, तो उसको कंट्रोल करने के लिए सबकी कोऑपरेशन चाहिए, तो कहाँ है अपेक? क्वींस टाउन, सिंगापुर। उसके बाद ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल, ये कहाँ है? बर्लिन, जर्मनी। इसमें क्या है? मनी, यानी जो भी इलेक्ट्रल बॉन्ड का मामला सामने आया था तो सीजीआई ने क्या कहा कि मनी के मामले में ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, पब्लिक को उसकी इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए, तो ये कहाँ है? जर्मनी। उसके बाद <clears throat> इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी, ये कहाँ है? अबू धाबी। यानी कोई ढाबा है उसको आज के टाइम से अपडेट करना पड़ेगा, रिन्यूएबल एनर्जी लगानी पड़ेगी, तो इसके कहाँ पे है हेडक्वार्टर? अबू धाबी। उसके बाद फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ये कहाँ है? रोम, इटली। इटली को हम क्या याद रखते हैं? इडली और फूड, यानी इडली जो होती है फूड होती है, तो इसका जो हेडक्वार्टर कहाँ है वो रोम, इटली।